अर्थिये जन्ता पार्टी के नेताओं का आज विधान सभामार्च था विधान सभामार्च के दौरान तमाम जितने भी नेता हैं वो डाग बंगले चवराहे पर पहले पुलिस के जितने नेता हथे चड़े उनसाओं के उपर लाठी चार्ज की गई और अब विधान सभा का ये गेट है जहां पर किस तरीके की तैनाती जो है वो कर दी गई है देख सकते हैं तमाम सुरक्षा कर्मियों को यहां पर मुस्तैद कर दिया गया है क्यूंकि जितने भी नेता कई जो बड़े नेता है वो हिरासत में लिये गया है और कई नेता इंकम टेक्स चौराहे पर थे और उसके बाद वो यहां पर सीधे विधान सभा के गेट पर भी पहुंचने वाले है उससे पहले यहां पर तमाम सुरक्षा कर्मियों को मुस्तैद कर दिया गया है अल जीलो के फोर्स को बुलाया गया है और इस जो कहा जा रहा है कि जो घटना हुई है और उसमें एक जो जहानाबाद के महामंत्री है उनका भी निधन आने की जो खबर है वो मिल रही है हलाकि अब तक इसकी पूश्टी नहीं हुई है लेकिन फिलहाल जितने भी विधायक और सांसद है कई नेताओं को हिरासत में लिया गया है समराठ चौधरी सुसिल कुमार मोदी और पुर्व डिप्टिस सियम रेनु देभी इन तमाम लोगों को हिरासत में लिया गया है लेकिन यह कहा जा रहा है कि विहार विधान सबा के गेट पर भी हो सकता है कि कई नेता जाय हुडदंगे हो इस तरीके से अलट मोड पर इसलिए रखा गया है तमाम सुरक्षा कर्मियों को और राजधानी पटना का जो बता दे आपको कि इंकम टेक्स चौराहा है वहाँ पर कई नेता मौजूद थे और यहाँ पर अब सुरक्षा कर्मियों को मुस्तायद कर दिया गया है अब से कुछी देर में कहा जा रहा है कि यहाँ भी जो लोग है वो पहुँचेंगे और उससे पहले देखे किस तरीके से गहमा गहमी का जो यह पूरा महौल आपको नजर आ रहा है यह विहार विधान सभा के गेट की है जहाँ पर तमाम सुरक्षा कर्मियों को मुस्तायद किया गया है सभी के हाथों में जो है वो डंडे दिये गये हैं हेलमेट जो है जो पुलिस की सुरक्षा में रहती है वो तमाम लोग लगाकर तमाम गैजट्स के साथ जो है वो गेट पर तैनात हो गए है और तमाम तस्वीरे भी हम आप तक अपडेट कर रहे हैं कि इस तरीके से विहार विधान सभा के गेट पर जो तमाम लोगों की तैनाती है वो की गई है और सीधी तस्वीर राजधानी को मौजूद है क्योंकि सदन अभी चल रहा है और ऐसे में तमाम निताओं के जो विपक्ष के में जो प्रदर्शन कर रहे हैं उनके भी आने की जो सूचना है वो है इसलिए तमाम लोगों को मुस्तैद किया गया है तमाम तस्वीरे आप तक अपडेट कर रहे हैं विहार